आज मैं आपको अमावस्या का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। यह अमावस्या बहुत बड़ी अमावस्या है। दोस्तों, अमावस्या का शास्त्रों में विशेष वर्णन मिलता है। अमावस्या के दिन जो व्यक्ति भगवान की पूजा करते हैं, उनके घर में सुख और समृद्धि का वास होता है। अमावस्या के दिन जो व्यक्ति गौ माता का पूजन करते हैं, उनके घर में कभी भी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं आती। जो व्यक्ति अमावस्या के दिन पितरों का पूजन करते हैं, उनके ऊपर भगवान का और पितृ देवताओं का आशीर्वाद सदा ही बना रहता है। दोस्तों, सुबह स्नान करते समय जल में गंगा जल डालकर के स्नान करें। उसके बाद में सूर्य देव को अर्घ देना है। उसके बाद पितृ देवताओं की पूजा करें। ओम पितृ देवताभ्यो नमः ऐसा कहकर के हाथ में हरी दुर्वा लेकर के पितृ देवताओं को जल दें। उसके बाद में आप गौ माता की पूजा करें। गौ माता को गुड़, रोटी और हरी दुर्वा खिला करके आए। उसके बाद में आपको शाम के समय प्रदोष काल में एक महा उपाय करना है। आपके ऊपर पितृदोष है, घर में नजर दोष लगा हुआ है या आपका पैसा पानी की तरह बह रहा है, आप भरपूर मेहनत करते हैं, धन की प्राप्ति नहीं हो पाती, तो आपको यह उपाय करना है। आपको क्या करना है, सात लाल मिर्च आपको लेनी है और साथ ही सात काली मिर्च के दाने लेने हैं और साथ ही आपको जो पीली सरसों आती है उसके दाने ले लेने हैं। अगर वो ना मिले तो आप थोड़ा सा नमक ले सकते हैं। अब इसको आप घर के जितने भी दरवाजे हैं, सारे दरवाजों पर सात बार आपको उसारना है। उसारना कैसे है, उल्टे हाथ से लेकर के सीधे हाथ की तरफ आपको सात बार इसको उबारना है। उसारने के बाद में फिर गाय के उपला जला करके और उस पर यह सभी सामग्री आपको डाल देनी है। जैसे ही इसका धुआं होगा तो उस धुएं को आप घर के अंदर जाने दें। दोस्तों, घर की सारी नकारात्मकता खत्म हो जाएगी और इसके बाद में जब वो पूरी तरह जल जाए, उसकी राख ले जा करके आप किसी वृक्ष के नीचे डालाएंगे। घर के अंदर अगर कोई दोष है, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, तो आपके घर के अंदर से सारी परेशानी दूर हो जाएगी। आपके आ रहे सारे कार्यों में जो भी रुकावटें वो दूर हो जाएंगी और भरपूर धन की प्राप्ति होगी। तो अब दोस्तों, अमावस्या की रात को आपको यह उपाय जरूर करना है। इस उपाय के करने से भरपूर धन आना शुरू हो जाएगा। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।